shabarmantra में आपका स्वागत है। हमारे baba health में आपका स्वागत है। आज हम आपको ऐसी विधि बताएंगे जो परदेसी जो आपके घर के भाग के चले गए हैं और आप उनको बुलाना चाहते हैं तो उनके बुलाने का तरीका आज हम बताएंगे। एक छोटे से यंत्र, यह जो यंत्र दिख रहा है, इस यंत्र के माध्यम से घर से भागा हुआ व्यक्ति अपने घर बड़े आसानी से आ जाता है और बड़े प्यार से अपने घर पे लौट आता है। तो इस यंत्र का प्रयोग करने का कैसे करना है, इसकी विधि हम आपको बताएंगे। हमारे चैनल से जुड़े रहने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।
हमारे चैनल को अवश्य सब्सक्राइब करें और नए अपडेट्स सबसे पहले पाने के लिए इस बेल बटन को दबाना न भूलें।
तो दोस्तों, आज हम आपको बताना चाहेंगे कि आपको कैसे घर से भागा हुआ व्यक्ति को और अपने पति या पत्नी को कैसे बुला सकते हैं आप। तो प्रयोग करने का विधि हम बता देते हैं। सबसे पहले इस यंत्र जो स्क्रीन पे दिख रहा है यंत्र, सबसे पहले आपको क्रम वाइज यंत्र को लिखना है। यंत्र भरने का जो चाल है, इस चाल को आप समझ लीजिए। पहले आपको भरना क्या है, सबसे पहले इसमें जो छोटी गिनती है, छोटी गिनती से आपको शुरू करना है। इसके बाद आपको धीरे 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 करके बड़ी गिनती पे जाना है। जैसे आपको बता देना चाहेंगे हम एक उदाहरण के तौर पे, पहले जीरो लिखा हुआ है तो पहले जीरो लिखना है, उसके बाद एक लिखना है, उसके बाद पाँच लिखना है, उसके बाद आठ लिखना है, उसके बाद आपको जो है सोलह लिखना है, सोलह के बाद जो है इक्कीस लिखना है। तो इक्कीस के बाद दोस्तों हम आपको बताएंगे अट्ठाईस लिखना है। अट्ठाईस के बाद आपको धीरे धीरे करके एक एक उसकी जो है गिनती जो है भरने का चाल जो है ऐसे, और आपको यंत्र जो है तैयार करना है। अब यंत्र जब आप तैयार कर लें तो आपको करना क्या है, आपको यह यंत्र बनाना है, लेकिन इसकी विधि हम आपको बता चुके हैं, लेकिन यंत्र बनाने का तरीका हम आपको बता देते हैं। आपको यह यंत्र बनाते वक्त जो है आपको पहले यंत्र को सिद्ध कर लेना है। अब सिद्ध करने के लिए आपको एक सौ आठ बार यह यंत्र एक बार सादे कोरे कागज़ पे जो है आपको लिखना है। पहले सादे कोरे कागज़ पे आपको यह यंत्र बना के उसके बाद इस यंत्र को छोटा-छोटा आपको गोली बनाना है और उस गोली को बनाकर आपको ले जाकर किसी नदी में या किसी जो है तालाब में जहाँ पे मछलियाँ रहती हैं वहाँ पे जाकर आपको आटे की गोली में इस यंत्र को छोटे-छोटे करके लपेटकर उसमें डालकर और उसको मछलियों को खिला देना है। जब यह मछली को खिला देंगे आपको और उसके बाद समझ लीजिए कि आपको यंत्र सिद्धि प्राप्त हो गई है। फिर आपको करना क्या है, अभी आपको बुलाने के लिए आपको हम बेहतर उपाय बताएंगे। आपको करना कैसे है और इस यंत्र को आपको प्रयोग कैसे किया जाना चाहिए, तो हम आपको बताना चाहेंगे हमारे प्यारे साधकों। सबसे पहले आपको किसी चार रास्ते की जो है धूल लेके आना है, धूल मिट्टी, किसी चार रास्ते की मिट्टी लाना है। उस मिट्टी से यंत्र का निर्माण करना है। अब यंत्र का निर्माण उस मिट्टी पे आपको करना है, उस मिट्टी के द्वारा। तो आपको बताना चाहेंगे, आपको उस मिट्टी से यंत्र लिखना है और लिखना है जैसे जिसको बुलाना है उसको आपको उसके जो कपड़े हों, पुरान कपड़े हों, उसके पुरान कपड़े पर जो है यह यंत्र लिख देना है। जब उसके पुरान कपड़े पे और यह यंत्र का निर्माण आप करेंगे तो आपको यह निर्माण करके जब आप यंत्र तैयार कर लेंगे तो फिर आपको करना क्या है, जब यंत्र निर्माण हो जाए तो आपको जिस दिशा में वह व्यक्ति गया हुआ है उस दिशा में आपका व्यक्ति कोई भी दिशा में, पूरब पश्चिम उत्तर दक्षिण किधर भी गया हुआ है, उस दिशा में आपको अपना मुख करके और उसी दिशा में मुख करके यह यंत्र को आपको दबा देना है। यह यंत्र जब उस दिशा की ओर करके आप दबा देंगे तो घर से भागा हुआ व्यक्ति, घर से भागा हुआ आपका लड़का कहीं भी गया है, वह ऑटोमेटिक जो है यंत्र के इस निर्माण के द्वारा वह आपके घर में वापस आ जाता है। तो यह है हमारा यंत्र। अभी हम जो भी यंत्र विधि आपको बताएंगे, यंत्र के द्वारा घर से भागा हुआ व्यक्ति कैसे बुलाया जाए और यंत्र निर्माण कैसे किया जाए। अभी हम आपको और भी यंत्र निर्माण बताएंगे, तमाम प्रकार की तावीज़ें बताएंगे, कैसे तावीज़ें आपको भरनी है, तावीज़ भरने का जो उसका जो अंक है उसको भी बताएंगे। तो हमारे चैनल से जुड़े रहने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करें। जय महाकाल, जय माता दी। shabarmantra.